जिन छात्रों ने अभी अभी आईटीआई पास किया है, उन छात्रों के लिए एक और अच्छी बड़ी खबर है, जॉब से संबंधित खबर है। एक और बड़ी company IOCL Indian Oil Corporation Limited में पाइपलाइन डिवीज़न में वैकेंसी आई है। आज इस वीडियो के माध्यम से मैं बताऊंगा कि कौन-कौन से ट्रेड के छात्र अप्लाई कर सकते हैं, सैलरी क्या है, आयु सीमा क्या है और जो है फॉर्म कैसे अप्लाई करेंगे, कहां से अप्लाई करेंगे, फॉर्म भरने की लास्ट डेट क्या है, ये सारी चीज़ें जो है मैं आप आपको इस वीडियो में बताऊंगा। साथ में सिलेक्शन प्रोसेस क्या होने वाला है आप लोगों का, वो भी इस वीडियो में आपको बताऊंगा। वीडियो शुरू करने से पहले सभी छात्रों से निवेदन है, जिन छात्रों का आईटीआई कंप्लीट हो चुका है वो छात्र जो है चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि जॉब से संबंधित सभी जानकारी यहाँ पर मिलती रहती है। और बड़ी कंपनी है IOCL Indian Oil Corporation Limited, आप सभी ने देखा होगा, सुना होगा और काफ़ी इसके बारे में आप लोग जानते होंगे। और कितनी अच्छी है इसको बताने की मुझे ज़रूरत नहीं है, मुझसे बेहतर आप लोग इसको जानते होंगे। बात करते हैं कि पूरे नोटिफिकेशन की कि क्या-क्या चीज़ें इसमें इंपॉर्टेंट है, मैं आपको जल्दी से बता दे रहा हूँ। और यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं लास्ट डेट ऑफ नोटिफिकेशन, जो नोटिफिकेशन 12 सितंबर को जो है निकला है और last date of end date of receipt of online application, जो फॉर्म भरने की लास्ट डेट है वो 10 जो है अक्टूबर जो है 10 अक्टूबर लास्ट डेट है, अभी बहुत समय है। और जो आईटीआई बच्चे पास आउट हो चुके हैं 17 सितंबर को अपने आईटीआई से जाके जो है फाइनल मार्कशीट सर्टिफिकेट ले सकते हैं और उसके बाद आप लोग जो है ये फॉर्म भर सकते हैं। आगे बात कर लेते हैं एप्लीकेशन। देखिए यहाँ पर बहुत सारी ट्रेड के लिए, बहुत सारी जगह चीज़ों के लिए जगह है। यहाँ पर जो आईटीआई के बच्चे हैं वो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, जो टीए वाली पोस्ट है वो आप लोग देखेंगे वेस्ट बंगाल में टीए की पोस्ट है, टोटल वैकेंसी यहाँ पर छः हैं। और यहाँ पर देखिए, यहाँ पर जो है कैटेगरी वाइज वैकेंसी देख लीजिए। जो आईटीआई के बच्चे हैं वो सिर्फ टीए वाली देखेंगे, टीए वेस्ट बंगाल में छः वैकेंसी हैं और टीए हिमाचल प्रदेश में एक वैकेंसी है, टीए पंजाब में एक वैकेंसी है, टीए उत्तर प्रदेश में तीन है, टीए जो है गुजरात में ग्यारह वैकेंसी है, टीए राजस्थान में तीन है। और यहाँ पर टेक्निकल एनालिस्ट बोलते हैं जिसमें आईटीआई के बच्चे एलिजिबल हैं। और बाकी उड़ीसी उड़ीसा में टीए जो है सात वैकेंसी हैं और छत्तीसगढ़ में जो है वो एक वैकेंसी है। और यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कैटेगरी वाइज उधर देख सकते हैं। और यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं टीए, यहाँ पर मैं आपको टीए पूरा दिखा दे रहा हूँ कि टीए के लिए क्या योग्यता चाहिए। देखिए यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं टेक्निकल अटेंडेंट जो है वो यहाँ पर टीए है और इसके लिए देखिए टेंथ पास होना चाहिए और आईटीआई पास होना चाहिए। और आईटीआई आपका जो है वो एनसीवीटी या एससीवीटी किसी से भी होगा आपका चल जाएगा। तो यहाँ पर आप लोग देख रहे हैं कि जो एनटीसी सर्टिफिकेट चाहिए issued by S C B T oblique N C B T, तो एन सी बी टी से या फिर आपका आईटीआई होना चाहिए या फिर एस सी बी टी से होना चाहिए, आपका आईटीआई जो है वो चल जाएगा। चलिए आप बात करें कि कौन-कौन से ट्रेड के आईटीआई के बच्चे इसमें फॉर्म भर सकते हैं, वो भी जान लेना ज़रूरी है। तो देखिए यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि आपके कौन-कौन से ट्रेड के छात्र जो हैं एनसीबीटी और एससीवीटी के छात्र इसमें फॉर्म भर सकते हैं। इलेक्ट्रीशियन के भर सकते हैं, इलेक्ट्रॉनिक्स मैकेनिक के भर सकते हैं, फिटर के भर सकते हैं, इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक, इंस्ट्रूमेंट मैकेनिक के जो है instrument mechanic, chemical plant, grinder machinist, machinist और मशीनिस्ट ग्राइंडर दोनों, और mechanic cum operator, electronics communication system, turner, wireman, draftsman, mechanical और मैकेनिक इंडस्ट्रियल इलेक्ट्रॉनिक्स और information communication and system maintenance और आरएसी के बच्चे और डीजल मैकेनिक के बच्चे। इतने ट्रेड के छात्र जो हैं, चौदह ट्रेड के छात्र जो हैं वो इसमें फॉर्म भर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। अब इसमें आगे बात कर लेते हैं, एक चीज़ और है यहाँ पर, एक आयु सीमा यहाँ पर और लिखा हुआ है, एज यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, एज जो है आपकी वो 18 से लेके 26 साल के बीच में होनी चाहिए और एज जो है वो इस डेट के अनुसार जो है आपकी कैलकुलेशन होगा। इस डेट इस डेट के अनुसार जो है आप 18 से 26 ईयर के बीच में होने चाहिए। अब बात करते हैं और भी चीज़ें इंपॉर्टेंट है इसमें, मैंने आपको ये बता दिया। पे स्केल क्या होगी, सैलरी क्या होने वाली है, तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं जो आपकी सैलरी होगी, जो यहाँ पर पॉइंट नंबर टू देखिए, salary for the technical attendant जो आईटीआई के बच्चों के लिए, वो आपकी सैलरी तेईस हज़ार से स्टार्टिंग होगी और अठहत्तर हज़ार तक सैलरी जाएगी। तेईस हज़ार तो इसमें बेसिक मिलेगा आपको, उसके बाद एच एच आर ए यहाँ पर बेसिक पे है, प्लस डी ए है, फिर एच आर ए है, तो ये तेईस हज़ार आपका जो है वो लगभग लगभग चालीस हज़ार पहुँच जाएगा। चालीस हज़ार से आप लोगों की जो है वो स्टार्टिंग इसमें होने वाली है। फिर जो डेट की कट ऑफ है, मतलब जो आपका आयु सीमा होनी चाहिए वो इस डेट के बीच में पूर्ण होनी चाहिए और आपका जो मार्कशीट सर्टिफिकेट जगह जो भी है वो आपको इस डेट से पहले जनरेट होना चाहिए। तो आप लोगों के लिए अच्छी बात है क्योंकि सात सितंबर को सात नौ दो हज़ार बाईस तक जो है आपके मार्कशीट और सर्टिफिकेट जो है वो जनरेट हो गए हैं। तो आपकी अगर आयु इसके बीच में कंप्लीट हो जाती है, अठारह से ज़्यादा हो जाती है, छब्बीस से कम हो जाती है और बाकी मार्कशीट सर्टिफिकेट तो आपका सात सितंबर को जनरेट ही हो गया, तो ये भी क्राइटेरिया आपका जो है पूरा हो गया है। आप लोग जो बच्चे अभी जिसका एग्ज़ाम हुआ है, जिनका रिजल्ट आया है, वो अपना फॉर्म इसमें भर सकते हैं। तो ये भी आपका क्राइटेरिया पूरा हो गया है। फिर आगे बढ़ते हैं, अप्लीकेशन फ़ीस कितनी होगी, तो देखिए ओबीसी, जनरल ओबीसी और ईडब्ल्यूएस के लिए सौ रुपये जो है आपका फॉर्म का फ़ीस का लगेगा। एससी, एसटी और जो पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट हैं, मतलब फिजिकली चैलेंज है, उनको जो है कोई फ़ीस नहीं लगेगी, नो एप्लीकेशन फ़ीस। और फिर बात करें फ़ीस जो है वो ऑनलाइन पेमेंट करना पड़ेगा, वेबसाइट इसके वेबसाइट के थ्रू ही होगा और किसी ऑफलाइन मोड के थ्रू नहीं होगा। फिर बात करें कंसेशन की, तो यहाँ पर जो भी एज रिलैक्सेशन है वो जो भी सेंट्रल गवर्नमेंट का रूल है उसको फॉलो यहाँ भी किया जाएगा। और फिर आगे बात कर देते हैं कि सिलेक्शन प्रोसेस क्या होगा। तो सिलेक्शन प्रोसेस में सबसे पहले क्या होगा, आपका जो है स्किल प्रोफेंसी और फिजिकल टेस्ट होगा, जैसे एस पी पी टी बोले हैं शॉर्ट में, skill proficiency and physical test ये होगा। और ये जो skill proficiency S P P T test है, इससे आपका क्वालिफाइंग मार्क्स होगा। इसमें आप लोगों को जो है मिनिमम जो है चालीस परसेंट सिक्योर करने पड़ेंगे आपको, और बाकी S C S T W इनको जो है दस परसेंट छूट मिलेगी, इनको तीस परसेंट इसमें नंबर लेके आने हैं। जो पहला टेस्ट होगा वो एस पी पी टी होगा, जिसमें आपको चालीस परसेंट लाना है, एस सी एस टी और पी डब्ल्यू डी के कैंडिडेट को लो तीस परसेंट लेके आना है। फिर आपको जो है इसमें जितनी भी वैकेंसी है उससे पाँच जस से पाँच गुना ज़्यादा बच्चों को सिलेक्शन किया जाएगा। उसके बाद जो है आपका वो टेक्निकल टेस्ट होगा, और टेक्निकल टेस्ट में यहाँ पर दूसरा टेस्ट जो होगा वो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं रिटन टेस्ट होगा। और रिटन टेस्ट जो होगा वो छः ग्यारह दो हज़ार बाईस को हो सकता है, और इसमें जो है एम सी क्यू आएंगे। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं। और यहाँ पर मैं आपको पॉइंट नंबर फाइव देख सकते हैं, जो आईटीआई के बच्चों के लिए टेक्निकल अटेंडेंट के लिए टोटल सौ क्वेश्चन आएंगे। सेवेंटी फाइव क्वेश्चन जो होंगे वो उनके टेक्निकल से होंगे, आईटीआई ट्रेड से संबंधित होंगे। और जो 25 क्वेश्चन होंगे वो उनके रीजनिंग और एप्टीट्यूड, और यहाँ पर देखिए general aptitude, reasoning, general English, numerical aptitude और जनरल नॉलेज इससे होंगे। तो कुल मिला के दो टेस्ट होने वाले हैं। पहला होगा स्किल प्रोफेंसी एंड जो है फिजिकल टेस्ट, जिसमें आपको क्वालिफाई होना होगा, चालीस परसेंट मार्क्स ले आते हैं तो आप लोग जो है क्वालिफाई हो जाएंगे सेकंड राउंड के लिए। सेकंड राउंड में आपके जो है सौ क्वेश्चन आएंगे, सौ क्वेश्चन में से आपके पच्चीस क्वेश्चन होंगे आपके आईटीआई से होंगे, ट्रेड थ्योरी से जिसको बोल सकते हैं, और दूसरे पच्चीस क्वेश्चन जो होंगे वो जनरल एप्टीट्यूड रीजनिंग से होंगे, और आपका जनरल इंग्लिश से होंगे, न्यूमेरिकल एप्टीट्यूड और जनरल जो है नॉलेज से होंगे। तो टोटल आपको जो है कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं होगी, प्रत्येक क्वेश्चन एक नंबर का होगा, सौ क्वेश्चन सौ नंबर और नब्बे मिनट दिए जाएंगे, कोई भी आपकी नेगेटिव मार्किंग नहीं है। तो ये आपका हो गया पूरा इसका। अब बात कर लेते हैं जो आपका जो वेरिफिकेशन ऑफ डॉक्यूमेंट्स वगैरह होंगे, इनके बात कर लेते हैं। ये कौन कौन वो डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन होंगे, वो सारी चीज़ें जो हैं आपको जब आपका सिलेक्शन हो जाएगा उसके बाद ही होंगे। अब बात कर लेते हैं जनरल इंस्ट्रक्शंस इसमें लिखे हैं, और हम बात कर लेते हैं कि जो मेन इसमें चीज़ें हैं वो how to apply form, form को कैसे अप्लाई करेंगे। तो देखिए ऑफिशियल वेबसाइट है W W H T T P S Double dot double slash P L A P P S dot Indian oil dot in. तो इस वेबसाइट पे जाके आप लोग अपना फॉर्म भर सक भर सकते हैं। और फॉर्म जो है बारह नौ से स्टार्ट है। फॉर्म भरने की लास्ट डेट जो है वो दस दस दो हज़ार बाईस, दस अक्टूबर है। और यहाँ पर जो है और भी चीज़ें लिखी हुई हैं। इम्पॉर्टेंट डेट के बारे में बात कर लेते हैं, कौन-कौन सी इंपॉर्टेंट डेट हैं। तो देखिए बारह नौ से आपका फॉर्म स्टार्ट है और दस दस दो हज़ार बाईस तक शाम के आठ बजे तक आपका फॉर्म भरने की लास्ट डेट है। सौ रुपये लगने वाले हैं जो है ओबीसी, जनरल और ईडब्ल्यूएस को, बाकी किसी कोई पैसा नहीं लगेगा। Tentative date of download online admit card वो सत्ताईस दस दो हज़ार बाईस को से लेके छः ग्यारह दो हज़ार बाईस तक जो है डाउनलोड किया जा सकता है। और छः तारीख संडे को जो है इसका एग्ज़ाम हो सकता है। और यहाँ पर एस पी डी डी ऑनलाइन का जो है वो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं डेट होगा। और इम्पॉर्टेंट चीज़ क्या क्या है इसमें आप लोग पढ़ सकते हैं, जनरल इंस्ट्रक्शंस हैं, ये सारी चीज़ें जो हैं आप लोग इसमें से पढ़ लेंगे। आशा करते हैं सारी चीज़ें आप समझ गए हैं कि फॉर्म कहाँ से भरना है, फॉर्म भरने की लास्ट डेट क्या है। फॉर्म की वेबसाइट यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, फिर फॉर्म की वेबसाइट ये है और यहीं से ऑनलाइन फॉर्म भर के पेमेंट करके और जो इम्पोर्टेंट डेट है वो आप लोग देख सकते हैं। बाकी ट्रेड कौन-कौन सी ट्रेड के बच्चे अप्लाई कर सकते हैं, एज क्राइटेरिया क्या है, ये सारी चीज़ें मैंने आपको बता दी हैं। सैलरी कितनी होने वाली है वो सारी चीज़ें मैंने आपको बता दी हैं। आशा करते हैं आपको सारी चीज़ें समझ में आ गई होंगी। फिर भी कोई कन्फ्यूजन आपके मन में रह जाता है कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए, हम आपकी हेल्प करने की, आपको समझाने की कोशिश करेंगे। ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। इस वीडियो में बस इतना ही, धन्यवाद।